विराट या सत्या किसके नाम का सिंदूर है साई के माथे पर किसके नाम का मंगल सूत्र है साई के गले में जो यहां बहुत बड़ी चीज जो है वो सामने आ रही है खबरे यह है कि माना जा रहा है कि साई और सत्या की कोई शादी नहीं हुई है सई ने सत्या से शादी नहीं की है ये सिर्फ एक नाटक है और वो इसलिए क्योंकि सई जो है वो मदद करना चाहती है सत्या की आपको पदा ही है कि सत्या की शादी को लेकर कितनी सारी प्रॉब्लम चल रही है तो वहीं पर अब सही है फैसला करती है कि लोगों को दिखाने के लिए जो सत्या है उससे वो शादी कर ले ऐसे में जो सत्या है उसको भी थोड़ी रहत मिल जाएगी हलाकि ये जो कुछ भी होगा ये सिर्फ एक नाटक है और बाद में सत्या को सई से प्यार हो जाएगा ये बात पक्की है और आने वाला जो एपिसोड होगा वो बहुत धमाकेदार होगा इसे बीच जो विराठ है उसे बहुत सारी गलत फैमिया होने वाली है क्योंकि जब तक मंदर में पहुचेगा तब तक बहुत देर होचुकी होगी और सई जो है वो शादि शुदा हो चुकी होगी लेकिन ऐसे में सब कुछ सत्या के लिए उसने किया है तो आपको बता दें ऐसा नहीं है क्योंकि अभी तक तो तो सई को यहीं लगता था कि विराट ने उसे धोका दिया है उसे यही लगता था कि विराट ने जान भूच कर पाकी से शादी कर ली है और इसे वज़़ा से वो विराट से इतनी नफरत करती थी कि उसने जो है, वो सिंदूर लगाना भी छोड़ दिया था और अगर आप देखेंगे तो सई और विराट का ना तो तलाक हुआ है और ना ही कोई प्रॉब्लम हुई है सिर्फ और सिर्फ ये एक situation ऐसी थी जिसकी वज़ा से सई जो है वो अलग हुई और साथी साथ विराट और पाकी की शादी हो गई अब ऐसे में यहाँ पर शायद सई को रेलाइज होगा और सई को लगेगा कि वो तो शादी शुदा है ऐसे में दुनिया वालों को ये लगे कि सई ने जो है वो सत्या से शादी कर ली है और यहाँ पर सई जो है वो लगातार सिंदूर में नजर आएगी और साथी साथ मंगल स सूत्र में भी नजर आएगी आप सबने प्रोमो में भी नोटिस किया होगा आप सबने देखा होगा कि बहुत वक्त बात सही नजर आई है और वो भी यहां पर आप देख सकते हैं जो नजर आ रही है वो सूट पहनी होई है और साथ-साथ यहां पर जो है वो मंगल सूत्र भी और इसी के साथी साथ सिंदूर पर भी कई बार जो है वो फोकस किया गया है तो ऐसे में यह आप देख सकते हैं यह प्रेडिक्शन है लेकिन यह बहुत ही ज्यादा ठोस प्रेडिक्शन लग रहा है जहां पर आप सब यह देखने वाले हैं कि सही जो है वह विराट के नाम का म देखने को मिलने वाला है जो कि यकीनन काफी जादा एक्साइटिंग होगा काफी जादा मज़ेदार होने वाला है और इसे देखकर सायरेट फैंस जो है वो बहुत खुश हो जाएंगे तो वही पर जो साया फैंस है उन्हें थोड़ी से निराशा हाथ लगीगी लेकिन साय के लिए यह चीज कहना खलत नहीं होगा कि साह और सत्या बहुत अच्छे दोस्त और से जो है वो सत्त्या को बहुत मांती है तो पर सत्या even साय को करने लगी गा तो देखना तल्चस्प होगा अगर कहानी कुछ इस तरह से आगे बढ़ती थियाए वेलों आप सुद्ने है आ झाल झाल